Anti aging cream for you. अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ anti aging cream जो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। वजूहात का तज़किरा कर लेते हैं जिसकी वजह से हमारे फेस पे फ़ाइन लाइंस हो जाती हैं। सबसे पहले हम अपनी नींद मुकम्मल नहीं लेते। आठ घंटे तकरीबन नींद मुकम्मल लेने से हमारी नींद पूरी हो जाती है, लेकिन अगर हम मुकम्मल नहीं लेते तो इसकी वजह से हमारे फेस पे फ़ाइन लाइंस पैदा हो जाती हैं। उसके बाद जो दूसरे नंबर पे चीज़ आती है, हम पानी का इस्तेमाल कम करते हैं। दस से बारह ग्लास एक दिन में काफ़ी हो जाते हैं। अब आते हैं रेमेडी की तरफ। ये मैंने लिए हैं लहसुन के जव्वे, कुछ ये इस तरह के सात आठ लेने हैं। अगर छोटे हैं तो हम ज़्यादा ले लें, अगर बड़े हैं तो तीन चार काफ़ी हैं। ये हमने डाले हैं एक बाउल में। कुछ लोग कहते हैं लहसुन सूट नहीं करता, ऐसा कुछ भी नहीं होता, आपने सिर्फ इसकी रेमेडी बनानी है। अब हमने एक गिलास इसमें डाल लेना है पानी का और हल्की सी आंच लगा देनी है। जब इसको बॉयल आ जाए तो स्पून की मदद से इसको चेक कर लें, अगर ये थोड़ा नरम हो जाए तो इसको निकाल लें। हमने इसको ग्राइंड कर लेना है ताकि अच्छे तरीके से इसकी पेस्ट बन जाए। हमारे पास गार्लिक की पेस्ट तैयार है। अब हमने इसको स्टेन कर लेना है। मैंने थोड़ा ज़्यादा पानी लिया था आपको दिखाने के लिए, अब मैंने इसको कम कर लिया। और ये एलोवेरा है, हमने लिया है थ्री टेबल स्पून, और जितना एलोवेरा है उसी हिसाब से मैं ये पानी अंदर डालूँगी। फोर टेबल स्पून पूरे हो जाएंगे, ना कम ना ज़्यादा, ये मिकदार काफ़ी है। हमारी वो फाइन लाइंस जो आंखों के इर्द गिर्द होती हैं वो कम हो जाती हैं। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है। मैंने ताज़ा एलोवेरा लिया था, ताज़ा ही अच्छा रहता है। हमारा मेन इंग्रेडिएंट है ग्लिसरीन। ये मैंने इस कंपनी के लिए, आप देख लें अच्छे तरीके से। इसको हमने तकरीबन हाफ़ डालें या वन बाय थर्ड डालें, इससे ज़्यादा नहीं। अब हमने इसको मिक्स करना है, इतने अच्छे तरीके से मिक्स करना है कि ये लेप बन जाएगी। इसको पकड़ के बस हमने अपने मुंह के ऊपर लगाना है अच्छे वाला। कुछ के लिप्स के इर्द गिर्द फाइन लाइंस बन जाती हैं, कुछ के आइज़ के इर्द गिर्द फाइन लाइंस बन जाती हैं, तो ये सबके लिए काम करते हैं। मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ क्योंकि मैं फिंगर टिप पे ही लगाने की आदी हूँ। आप इसको हाथ पे भी पूरे फेस पे लगा सकते हैं। बहुत आहिस्ता आराम आराम से लगाना है, जहाँ जहाँ फाइन लाइंस है वहाँ वहाँ पर लगा कर आप सो जाएँ रात को। इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की होगी, आप लगा कर सो जाएं या वो कपड़ा जो यूज़ में नहीं है घर में वो नीचे रख के आप उसके ऊपर लेट कर सो जाएं, और जब सूख जाए तो आप करवट भी ले लें। अगर आपको वीडियो पसंद आई लाइक सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।